हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम आप लोगों के लिए nariyal ki Chatni की रेसिपी लाए हैं। ये हर चीज़ के साथ बहुत अच्छी लगती है, इडली के साथ, डोसे के साथ। तो चलिए बताते हैं कि कैसे बनाएंगे। सबसे पहले हमने कच्चा नारियल ऐसे मोटे-मोटे पीसेस में कट करके ले लिया है। इसमें थोड़ी सी धनिया डाल देंगे, तीन से चार हरी मिर्च डाल दिया है। अब ये हमने अमूल की दही ली है फ्रेंड्स, आप कोई भी दही ले सकते हैं। इसमें मट्ठे वाली भी दही की चटनी बहुत अच्छी लगती है। थोड़ा पीस के मिला लीजिए, उसके बाद में पतला करिए डाल के। तो दही पहले हम इसमें ऐड कर देंगे। देखिए बहुत अच्छी होती है ये दही फ्रेंड्स। तो इस दही को हम दो से तीन चम्मच पहले इसमें ऐड कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दही को ऐड कर दिया है इसमें। आप जितना आपके मिक्सी में आ जाए, बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी मत रखिएगा चटनी ये। तो देखिए चटनी को हमने पीस लिया है। अभी तो ये गाढ़ी है, इसको बाद में आप दही डाल के ही पतला कर लीजिए, क्योंकि पानी डाल के पतला करेंगे तो थोड़ा सा जो इसका खट्टापन होता है वो कम हो जाता है, फिर नींबू ऐड करना पड़ता है। तो इससे अच्छा होता है कि आप दही डाल के ऐड करिए, तो चटनी का जो टेस्ट होता है वो बहुत अच्छा आता है इसमें। तो देखिए फ्रेंड्स, इस चटनी को बाउल में हम सबसे पहले ट्रांसफ़र कर देंगे। एक बाउल ले लीजिए, उसमें इस चटनी को निकाल लेना है। अब चटनी को हमने निकाल लिया है, सारी चटनी हमने निकाल के बाउल में रख लिया है फ्रेंड्स। थोड़ा सा पानी डाल के जार को धुल के इसी में मिक्स कर दिया है। अब चटनी हमने पतली कर लिया है। हमारे घर में सबको इसी तरीके की चटनी अच्छी लगती है। अगर आपको और पतली चाहिए तो और पतली कर सकते हैं। एक हमने तड़का वाला पैन लिया है, इसमें थोड़ी सी राई ऑयल डाल दिया है, थोड़ा सा राई उसमें डाल दिया है तड़के में, और लाल मिर्च, करी पत्ता, बस इन्हीं चीज़ों का, चाहे थोड़े से उड़द की दाल डाल दीजिए सूखी, और उसके बाद में एक चम्मच ही डालिएगा और तड़का लगा दीजिए चटनी पे। एकदम टेस्टी टेस्टी चटनी बनके तैयार है। तो ये चटनी पसंद आए तो आप भी ट्राई कीजिए। Bye bye, take care friends.